Hello Friends, This is Vijay, Welcome to my Info Channel So, दोस्तों जैसे कि आप जानी गए होंगे टाइटल से आज हम बात करेंगे प्रोफित ट्रेलर की जो सैटिंग्स है उसके बारे में पिछली जो दो वीडियो थी उसमें अमने जाना था कि प्रोफित ट्रेलर को कैसे इंस्टोल करते हैं और कैसे उसकी जो इंटरफेस है वो कैसी दिखती है, कैसे काम करती है अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी हैं तो आपको रेकिमेंड करूँगा कि वीडियो जाकर देखिए ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसके बाद आप ये सैटिंग्स के बारे में जानकारी पराफ्ट कर सकते हैं तो दोस्तो आज जो सैटिंग्स की जो बात हम करेंगे वो नेक्स तीन वीडियो में हम करेंगे पहली जो वीडियो होगी वो application और configuration की setting के बारे में होगी second जो होगी वो DCA की setting के बारे में होगी और तीसरी जो last वीडियो होगी वो pace की settings के बारे में होगी तो दोस्तो आज हम start करेंगे application और configuration की setting से इसे start करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आपको रेकमेंड करूँगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिये और जो साथ में बेल आइकोन है उसे दबाना मत भूलिएगा क्योंकि उसी के बेस पर आपको नोटिफिकेशन मिलेंगी जो मेरी फ्यूचर की वीडियो है उनके बारे में आपके फोन पर आपके टैबलेट पर और आपके कम्प्यूटर पर जो भी आप यूज़ करते हैं उस पर आपको आपको अटिफिकेशन मिल जाएगा तो आएए दोस्तों स्टार्ट करते हैं प्रोफिट्रेलर की सैटिंग्स के लिए आपको दिखाना चाहँगा कि जब आप प्रोफिट्रेलर खरीद लेंगे या आपने अलड़ी खरीद लिया है तो आपके कम्प्यूटर में इस तरह की एक फाइल होगी इंस्टॉल करने के बाद इसे प्रोफिट्रेलर जिप फाइल बोलते हैं जब आप इसे एक्स्ट्रेक्ट करेंगे तो एक्स्ट्रेक्ट करने के बाद ये सारी फाइल्स आपके फोल्डर में इंस्टॉल हो जाएंगी कुछ एक files हैं जैसे backup और logo यह अभी starting में नहीं होंगे क्योंकि अभी आपने कोई trading वगरा start नहीं की होगी तो यह बाद में automatically system बनाएगा इन files को जो main files होंगी जैसे आपका run profit trailer और यह application की जो option है और configuration की option और यह trading जिसमें DCA, indication और pair तो दोस्तों यह सब files आपके computer पर install हो जाएंगी जहां भी आपके folder में जहां भी आप उसे extract करेंगे तो यह सब start करने से पहले आपको एक important जो files है कुछ एक important software है जो आपको install करने होंगे मैं आपको profit trailer की जो wiki जो यह page है जहां पर सारी instruction दी हुई है जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था तो इस page पर आपको सारी information बिलेंगी कैसे आपको profit trailer को install करना है कैसे उसकी settings करनी है और क्या-क्या आपको इसके लिए चाहिए तो स्टार्टिंग में settings को set करने से पहले जो कुछ एक बाते हैं जो आपको करनी बहुत ज़रूरी है कुछ एक जो software आपको install करने ज़रूरी है profit trailer को run करने के लिए पहला जो है वो java 8 जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था तो java 8 को install करना बहुत ज़रूरी है अगर आपके computer में already java 8 है तो आप उसे आपको install करने की ज़रूरत नहीं है यदि आपके पास नहीं है तो आपको install करना होगा आप ये profit trailer की instruction website अभी की है वहाँ से install कर सकते हैं इस पर click करके और दूसरा मुझे वो option यहां मिल नहीं रही है मैंने देखी थी पहले लेकिन जो option जो मैं बताना चाहरा हूँ वो है जैसे कि हम यहां पर जाएं तो जैसे कि इस file पर हम जाते हैं यह है notepad++ तो दोस्तों यह भी आपको install करना जरूरी है अगर आपके पास normal notepad है जो window का default जो आप window install कर जाता है उसके अंदर उसे आप यूज नहीं कर पाएंगे यह सारी settings करने के लिए तो आपको notepad++ आपको इसके लिए install करना होगा जो free है गूगल पर आप सर्च कर सकते है notepad++ जो latest version होगा उसे install कर लीजेगा तो इसी के base पर आप अपनी जो applications है जैसे यहां पर the application properties, configuration, dcf properties जो भी मैं आपको वापीस ले जाके दिखा देता हूँ एक बारी जो भी applications है इनको open करने के लिए notepad++ की जरुरत पड़ेगी आपको यह normal notepad में भी open हो जाएगा जैसे कि यहां पर लेकिन आप देख सकते हैं कि यह corrupted होगी है file, normal notepad पर यह काम नहीं करेगी तो आपको notepad plus plus की जरुरत पड़ेगी इसे सही से देखने के लिए और इसको edit करने के लिए तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर जैसे application की file दी हुई है तो दोस्तों applications को open करने के लिए आपको right click करना है और edit with notepad plus plus अगर आपने install कर लिया है तो इस पे right click करके आपको इस पे जाना अगर आप direct click करेंगे तो यह normal notepad पर जाएगा आपको दिखाएता हूं जैसे यहां पर click है direct normal notepad पर गया लेकिन आपको right click करके यह automatically आपको दिखाएगा notepad plus plus तो आप उस पे click करेंगे तो आप यहां पर application properties में आ जाएगे तो दोस्तों यह है settings यहां पर आपकी जो application है वो चलेगी application properties जो हो main है software को इसको board को चलाने के लिए तो मैं आपको यहां पर वापिस इसकी जो wiki है वहां पर ले चलता हूं तो आप देख सकते हैं यहां पर यह सारी information दी हुई है कि कैसे इसको settings को edit करना है और जो तो मैं one by one जाओंगा तो तो आपिस चलत server port को आपको ऐसी रखना है 8081 इसमें changes नहीं करने है changes अगर करने भी है तो इससे 81 से उपर करने है आपने जैसे 8083 कर सकते है 8080 नहीं कर सकते server port को और दूसरा यहां पर trading exchange तो दोस्तो यहां पर जो भी आप exchange यूज़ कर रहे हैं जैसे आप Binance यूज़ कर रहे हैं तो Binance को capital later म यहां पर डालना है Binance और अगर Bittrex यूज़ कर रहे हैं तो Bittrex डालिए और Poloniex यूज़ कर रहे हैं तो Poloniex को यहां पर डालिए और next option आप किया जाती है default API key तो दोस्तो जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे आप API key generate कर सकते हैं अपनी exchange पर जाक जो भी exchange आप यूज़ कर रहे हैं Poloniex और Bittrex उस पर आपको API key generate करना है लेकिन मैं Binance यूज़ करता हूं तो मैं Binance का यूज़ दारन आपको दूँगा तो यहां पर API key generate करना बहुत असान है जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था और आप अगर यहां पर instruction में जा करते हैं अपनी जो भी exchange आप यूज़ कर रहे हैं उसकी सारी instruction यहां पर दी हुई है और वापिस मैं आपको API key पर लेकर जाना चाहूंगा अपनी Binance की तो यहां पर जब एक बार आप Binance पर जब अपनी API या जिस भी exchange पर आप यूज़ कर रहे हैं अपनी API key generate कर लेते हैं त साथ में इसका API secret जो API key के नीचे होता है एक secret वो आपको यहां पर ड़ना है जो भी API key है यहां पर डाल कीज़े, मैं आपको नहीं दिखा सकता अपनी API key तो आपको जो भी मिलेगी आप यहाँ पर डाल दीजिए कुछ भी API की जो भी आपको मेरी धारन के तोर पर यह डाला है और यहाँ पर वैसे ही आपको API secret भी डालना है यह होगी पहली API की और दूसरी API की आपको यहाँ पर डालनी है जैसे गर आप वापिस बाइनेंस पर जाएं तो जैसे मैंने यहाँ पर दो API की जनरेट की हुई है तो आपको second API की का भी API की और उसका जो secret code है वो यहाँ पर डालना है यह पहला काम आपको करना है दो चीजे जो important है क्योंकि इनी API की के base पर बोट जो है बोट को access मिलेगा आपकी exchange पर जाकर trading करने का तो अगली option दोस्तो यह time zone की है जो इस भी country में आप रहते हैं वहाँ का time zone यहाँ पर डाल सकते हैं time zone जरूर डालना ताकि आपकी जो trading है वो आपकी country के time zone की according हो और next option जो है वो server.password यहाँ पर आपको अपना password डालना है यह आपको डालना जरूरी है security के लिए आप अपना जो भी password आप यहाँ पर डाल सकते हैं और password डालेंगे उसके निचे आपको एक option और देनी होगी जैसे मैं अगर आपको वीकी पर लेकर जाओं यहाँ पर आप जो base जो application properties है अगर हम यहाँ पर जाते हैं तो जो password आपने जैसे यहाँ पर driver.password आपको password डालना है यह सारी instructions है profit trailer पर application properties की और यहाँ पर आपको उसके बाद यह जो server.enable.config यह आपको password के निचे डालना है यह option यह आप copy कर सकते हैं और वापिस notepad पर जाकर आप enter करिए और यह option यहाँ पर डाल दीजिए इससे क्या होगा कि आपकी जो application है वो configure हो जाएगी और आपकी जो boat है वो काम करने लगी अगर आप यह option नहीं डालते हैं तो आपकी boat काम नहीं करेगी यह option आपको डालनी जरूरी है और true करना है अगर आप यहाँ पर false कर देते हैं इसमें पताना चाहूँगा कि जो profit trailer है उसमें दो option होती हैं yes और no के लिए yes के लिए true और जो no के लिए है वो false का जो figure और false का जो word है वो use किया जाता है तो आपको यही option यहाँ पर डालनी है और तीसर जो next option आती है वो trading.log history मतलब कि आपने कितनी दिन की history देखनी है अगर आप सो दिन की डाल दीजे जितने भी दिन की आप रखना चाते हैं मतलब कि जो भी trading होगी वो history automatically save हो जाएगी profit trailer में तो आप देख सकते हैं जितने भी दिनों की आप रखना चाहें और next option जो है वो telegram.bot token है ये completely option है ये telegram एक messenger service है अगर आप register होते हैं उस पे तो यहां पर आप उसके जो instructions के according यहां पर उसके बोट के token और chat ID डाल सकते हैं इसका क्या फाइदा होगा कि जब भी कोई बोट आप की trading करती है जब भी कोई मतलब क्याने का मतलब कि कुछ कोई भ इसकी जो मैसेज होगा वो आपके बोट जो telegram जो messenger उसके आपर automatically आता रहेगा तो इसका basically है यह optional है आप करना चाहें तो कर सकते हैं तो दोस्तों यह थी application properties तो बहुत ही simple instruction application properties में यह आपको करना जरूरी है जो बोट है उसको run करने के लिए तो दोस्तों अगली option के ओपर हम चलते हैं जैसे configuration तो अगली option जो होगी वो configuration की होगी तो वापिस हम notepad पर चलेंगे और यह configuration properties हैं आपको कुछ change करने की जुरूरत नहीं है जो भी cell, fill और kill जो भी दिया हुआ है इसको false true यह default setting है इसको आपको बिल्कुल भी change करने की जुरूरत नहीं है बलकि आपको mode है वो test mode में run करेगी वो real time में जो भी cell purchase करेगी लेकिन actual sale purchase नहीं होगी वो आपको demo के तो पर दिखाएगी तो आप इसको false रखिएगा ताकि आपकी जो trading है वो real time में हो सके तो दोस्तो यह थी application और configuration की settings यदि आप DCA और pair settings के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप मेरी अगली दो वीडियो देख सकते हैं लिंक आपको description में मिल जाएगा और यदि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो like बटन दबाना मत भूलिएगा और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप subscribe कर सकते हैं और साथ में जो bell icon है उसे द यदियो और यदियो थो बटना का लगए जाएगा झाली आपको ये कर दोदियो था रवाली आपको ये लागा मेरे ये चाहीं किया जबाएगा वीडियो नहाली चैनल को भड़े तका नहिएएगा जहाली आपको येजो गूषर, जद्टेएगा जदेशनाव बटना भी